आज के लेसन में हम देखेंगे fold brush किस तरह से काम करता है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि आपके ब्रश में यहाँ पर जहाँ पर स्पेस है ब्रश का, यहाँ पर fold brush एक्टिवेट है। तो कैसे लेके आना है ये fold brush, आपको कीबोर्ड से बी प्रेस करना है और यहाँ पर एफ प्रेस करना है, तो आपको यहाँ fold brush दिखाई देगा। आप इस पर क्लिक करोगे तो ये एक्टिवेट हो जाएगा। ये मॉडल लाइट बॉक्स से लिया हुआ है। डबल क्लिक करेंगे तो ये स्फीयर आपका ऐड हो जाएगा यहाँ पर। अभी यहाँ पर fold brush अगर चलाते हैं तो आप देखिएगा थोड़ा सा रफ चल रहा है, राइट। पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर डिवीज़न थोड़े से बढ़ाएंगे। कंट्रोल के साथ डी बटन आपको प्रेस करना है, कंट्रोल डी एंड डी, दो बार हमने प्रेस किया। अब हम इसको मूव करेंगे तो देखिए जैसे नॉर्मल ब्रश आप मूव करते हैं वैसे इस ब्रश को भी आप मूव कर रहे हैं तो ये इस तरह से क्रीज बना रहा है। तो हम इसको थोड़ा सा क्लोज़ करके देखेंगे तो ये एक्चुअली में क्या करता है कि आ, ये एरिया उठाता है ऊपर और साइड का एक एरिया पुश कर देता है, ताकि आपको लगे कि यहाँ पर एक सीम सी जा रही है। देखिए ये वाला एरिया इसने ऊपर उठाया हुआ है और अपने साइड का एरिया इसने दबा के रखा हुआ है, एक साइड का एरिया। तो इसको हम अंडू करके फिर से अगर चलाएंगे, यहाँ से अगर हम चलाएंगे तो आप देख पाओगे, इसको क्लोज़ करके देखते हैं तो नीचे का एरिया इसने क्या किया, ऊपर उठाया हुआ है और ऊपर का एरिया इसने नीचे की तरफ पुश किया हुआ है। अगर आप बाद में इसको शिफ्ट बटन प्रेस कर देंगे, देखिए ब्रश आपका जैसे शिफ्ट प्रेस करेंगे ये ब्लू ब्रश में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका मतलब आप सॉफ्ट मोड में हैं, स्मूथ कर सकते हैं इससे। तो अब आप चलाओगे तो ये थोड़े थोड़े से स्मूथ हो जाएंगे, जो हल्के सी हार्डनेस आ रही थी वो यहाँ पर क्लियर हो जाएगी। तो इस तरह से आप चीज़ों को बना सकते हैं। अगर आप शिफ्ट बटन के साथ इसको यूज़ करोगे तो ध्यान रखना आप शिफ्ट बटन से ये स्मूथ भी होता है। तो हमको पहले स्ट्रोक को क्लिक कर लेना है और फिर शिफ्ट बटन को प्रेस करना है, उसके बाद चलाना है। तो देखिए ग्रीन लाइन चल रही है। ये ग्रीन लाइन आप जैसे यहाँ पर क्लिक नहीं छोड़ना, आपको शिफ्ट बटन पहले रिलीज़ करना है। तो देखिए यहाँ से एकदम स्ट्रेट ये सीम बनी हुई है, बिल्कुल स्ट्रेट। ये देखिए आप, ये इसको फिर से दोबारा चलाएंगे। आपको कैसे करना है, पहले आपको क्लिक कर लेना है, उसके बाद शिफ्ट बटन को प्रेस करना है, होल्ड करना है। उसके बाद अगर आप इस पूरे के पूरे जो ये सीधे स्ट्रेट लाइन आ रही है इसको मूव कराना है, यहाँ पर नहीं करना है, क्रीज यहाँ पर नहीं बनाना है, तो आप स्पेस बार भी प्रेस कर लोगे शिफ्ट बटन के साथ में। शिफ्ट आपने ऑलरेडी होल्ड किया हुआ है तो स्पेस बार को भी हम होल्ड करते हैं। अब देखेंगे इसको पूरा का पूरा स्ट्रोक हम मूव करा सकते हैं कहीं पर भी। तो लेट्स हमको यहाँ पर चाहिए, तो हमने यहाँ पर पहले स्पेस बार को रिलीज़ किया और फिर शिफ्ट बटन जो है उसको रिलीज़ कर दिया। तो देखिए वो पूरा यहाँ पर बन जाएगा। तो अब इसको हम अपने मॉडल, किसी मॉडल के ऊपर अप्लाई करके देख लेते हैं। लाइट बॉक्स में आप क्लिक करोगे तो बहुत सारे मॉडल आपको बने हुए मिल जाएंगे। यहाँ पर देखिए ये एक सोल्जर का मॉडल है, डबल क्लिक करते हैं इसको, ये मॉडल आपके पास आ गया है। अब यहाँ पर इसके आर्मर पे काम करना है हमें, तो इस पर आल्ट के साथ क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए ये आर्मर आ गया है। शिफ्ट बटन प्रेस करते हुए इस पर लेयर पर आपको क्लिक करना है ताकि आप आइसोलेट हो जाओ यहाँ से। बहुत ही लो रिजोल्यूशन का मॉडल है, आपको अगर fold brush यूज़ करना है तो कंट्रोल डी करके सबसे पहले इसके डिवीजन्स आपको बढ़ा लेने होंगे। अब इस पर हम काम कर सकते हैं। तो देखिए ये कॉर्नर जो है यहाँ पर हम fold brush चला सकते हैं। तो ब्रश का साइज़ थोड़ा सा छोटा किया, वो आप अपने अकॉर्डिंग कर लेना, ब्रश का साइज़ छोटा। ये इसके कॉर्नर पे हम चला रहे हैं, थोड़ा सा पहले से इसका लुक अच्छा आ रहा है। ये थोड़ी सी हार्डनेस आ रही है, इसके लिए आप क्या कर सकते हो, शिफ्ट बटन प्रेस कर सकते हो। देखिए ब्रश आपका ब्लू में कन्वर्ट हो गया है। तो आप इस पर एक स्ट्रोक स्मूथ का भी चला सकते हैं ताकि वो और अच्छे से मेस स्मूथ हो जाए, ताकि उसका जो लुक होगा वो देखने में अच्छा लगे। शिफ्ट बटन प्रेस करना है, देखिए बिल्कुल स्ट्रेट लाइन आपको मिल जाएगी। पहले इस शिफ्ट बटन को रिलीज़ कर देना है, तो ये देखिए यहाँ पर आपको फोल्ड मिल गया। ऐसे ही आप आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर कुछ रह गया है, तो आप फिर से करेंगे। देखिए पहले क्लिक करना है, उसके बाद शिफ्ट बटन को होल्ड करना है और उसके बाद आपने अगर स्ट्रोक को छोड़ दिया तो फिर नहीं बनेगा। आपको क्या करना है, क्लिक करना है, शिफ्ट बटन को होल्ड करना है और जब आपका ये स्ट्रोक बन जाएगा तो शिफ्ट बटन पहले रिलीज़ होगा। ये देखिए आपका ये पूरा बन गया। आप थोड़ा सा स्मूथ कर लेते हैं। इस तरह से देखिए आपने यहाँ पर fold brush का यूज़ करके एक नया मॉडल यहाँ पर बना लिया है। तो इसी तरह से आप क्लॉथ हैं यहाँ पर आपको दिखाते हैं। इसके जो क्लॉथ हैं इनकी बीड्स वगैरह अगर आपको बनानी है, जैसे ये है, आल्ट के साथ क्लिक करते हैं, शिफ्ट के साथ लेयर के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये देखिए बड़ी रफ सी आ रही है। तो कंट्रोल डी बटन आपको प्रेस कर देना ताकि इसके रिजोल्यूशन थोड़ा सा ज़्यादा हो जाए। इसके ऊपर गले में यहाँ पर हम कुछ करना चाहते हैं, तो इस तरह से आपने एक फोल्ड यहाँ ऐड कर दिया है। आप चाहो तो इसी फोल्ड को आप यहाँ पर भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक फोल्ड बन गया है इस तरह। आप चाहें तो और भी यहाँ पर फोल्ड बना सकते हैं या फिर इसमें आप कुछ भी डिज़ाइन कर सकते हैं।
तो इस तरह से आपने fold brush को, आप चाहते हो कि इसको और भी यहाँ पर यूज़ करा जाए तो आप इसके ऊपर भी अप्लाई कर सकते हो, इसके ऊपर भी। तो ये आप प्रैक्टिस करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you.